नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे A2Z Process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आप आधार कार्ड को निकालना चाहते हैं और आधार कार्ड को निकालने के लिए आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है और नहीं आपको पता है आधार नंबर और नहीं आपको पता है enrollment नंबर और आप आधार कार्ड को निकालना चाहते हैं, या फिर दोस्तों आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है और नहीं आपको आधार नंबर पता है और नहीं enrollment नंबर पता है और दोस्तों आप आधार कार्ड को निकालना चाहते हैं, तो दोस्तों इस वीडियो में आपको दोनों तरीका complete process में आपको बतलाने वाला हूं कि आप आधार कार्ड को कैसे निकालकर प्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप आधार कार्ड को निकालना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो सबसे पहले अपना किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में आपको टाइप करना है e Aadhaar dot U I D A I dot G O V dot in. इस प्रकार से आपको टाइप कर लेना है। टाइप करने के बाद सर्च के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आधार कार्ड का न्यू ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है और आपको आधार नंबर पता नहीं है और नहीं enrollment नंबर पता है, तो आप कैसे आधार कार्ड को निकाल सकते हैं। तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले इस प्रकार से आपको नीचे आना है और दोस्तों एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा रेट रिव्यू, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अगला पेज इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है और दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शन दिया गया है, आधार नंबर, enrollment नंबर। दोस्तों अगर आप आधार नंबर पता करना चाहते हैं तो दोस्तों सबसे पहले जो है कि आधार वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप इनरोलमेंट आईडी नंबर पता करना चाहते हैं तो इनरोलमेंट आईडी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर पता करने वाले आधार नंबर, तो आधार वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देते हैं। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, जो भी आपके आधार कार्ड पे नाम होगा उस नाम को इस बॉक्स में आपको टाइप करना होगा। स्पेलिंग में आपको यहाँ पे गलती नहीं करना है। उसके बाद दोस्तों आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक था उस नंबर को इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स में ओटीपी को आपको टाइप कर देना है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे चलिए ओटीपी को हम यहाँ पे फिलअप कर लेते हैं। इस प्रकार से हम फिलअप कर लिया हूं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक सबमिट के ऑप्शन दिख रहा है, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं।
क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए बताया गया है कि योर आधार नंबर, आपका आधार नंबर ये है, is send to your registered mobile number पर, यानी कहने का मतलब जो है कि आपका आधार नंबर जो है कि आपके Mobile Number पर सेंड कर दिया गया है। अब दोस्तों आपका आधार नंबर तो पता हो गया, अब आधार नंबर से बहुत सिंपल तरीका से आप आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे में दोस्तों अगर आधार कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है डाउनलोड आधार, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपका पास, आपके पास आधार नंबर है तो आधार नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स में अपना आधार नंबर को टाइप कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आधार कार्ड के साथ जो भी Mobile Number link है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है और उस ओटीपी को इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। उसके बाद दोस्तों वेरीफाई एंड डाउनलोड के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है, इस ऑप्शन पे आपको टिकआउट नहीं करना है। अगर इस वाले पे टिकआउट करके अगर आप डाउनलोड करते हैं तो दोस्तों कुछ आपका आधार नंबर जो है कि हाइड कर दिया जाता है, जिससे आप कहीं भी यूज नहीं कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका आधार कार्ड यहाँ पे डाउनलोड हो गया है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए आधार कार्ड में यहाँ पे पासवर्ड लगा हुआ है। पासवर्ड में आपको यहाँ पे टाइप करना होगा अपना नाम का, यहाँ पे चार अक्षर आपको कैपिटल में टाइप करना होगा और जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा, डेट ऑफ बर्थ का जो ईयर्स है इस बॉक्स में आपको दोनों को बिना स्पेस दिए हुए टाइप कर लेना है। उसके बाद दोस्तों ओपन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से आपका आधार कार्ड देखने के लिए मिल जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि आधार कार्ड में Mobile Number link नहीं है और ना आपको आधार नंबर पता है और ना enrollment नंबर पता है, तो आप कैसे आधार कार्ड को निकाल सकते हैं। उसके लिए दोस्तों सबसे पहले जो है कि इस प्रकार से आपको नीचे आना है और दोस्तों एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल रहा है एनरोलमेंट सेंटर, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, तो इस प्रकार से आपको नीचे आना है, इस प्रकार से आपको नीचे आना है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए एक नंबर दिया गया है, टोल फ्री नंबर है, इस नंबर पर आपको कॉल करना है। और कॉल करने के बाद दोस्तों वहां पे अपना सारा कुछ डिटेल्स को वहां पे आपको बतलाना होगा। सबसे पहले दोस्तों आपसे वहां पे पूछा जाएगा नाम, डेट ऑफ बर्थ, अपना फादर्स या हस्बैंड का नाम पूछा जाएगा। उसके बाद दोस्तों जो भी आपके आधार कार्ड पे एड्रेस दिया हुआ है एड्रेस आपसे पूछा जाएगा। अगर आप इतना सब कुछ सही बता देते हैं तो दोस्तों आपको एक इनरोलमेंट आईडी नंबर दिया जाता है और फिर उस इनरोलमेंट आईडी नंबर से आप जो है कि आधार कार्ड को बहुत आसान तरीका से डाउनलोड कर सकते हैं।
तो दोस्तों जैसे आपको इनरोलमेंट आईडी नंबर मिलता है और फिर आप आधार कार्ड को निकालना चाहते हैं तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको बैक हो जाना है और बैक होने के बाद दोस्तों एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा ऑर्डर आधार पीवीसी कार्ड, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको सिलेक्ट करना होगा एनरोलमेंट आईडी को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों जो भी आपको एनरोलमेंट आईडी नंबर दिया जाता है उस नंबर को आपको इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स पे आपको टिक आउट कर देना और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है my mobile number is not registered, यानी आपके मोबाइल नंबर लिंक नहीं, इस बॉक्स पे टिक आउट करना है। उसके बाद दोस्तों आपके पास जो भी एक मोबाइल नंबर होगा उस नंबर को इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया गया है, उस ओटीपी को इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। तो चलिए ओटीपी को मैं यहाँ पे टाइप कर लिया हूँ, इस प्रकार से टाइप कर लिया हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको टर्म एंड कंडीशन वाले बॉक्स पे आपको टिक आउट कर देना है। उसके बाद क्लोज के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों सबमिट के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों ओके के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स पे आपको टिक आउट कर देना है। टिक आउट करने के बाद दोस्तों मेक पेमेंट के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे पचास रुपये आपको पे करना होगा। जैसे आप पे कर देते हैं दोस्तों वैसे जो है कि आपके एड्रेस पर PVC plastic card, Aadhaar card जो है कि बाई पोस्ट के माध्यम से आपके एड्रेस पर तीन से पांच दिन के अंदर जो है कि आपके एड्रेस पर मिल जाएगा। और दोस्तों पेमेंट करने के लिए यहाँ पे पांच ऑप्शन दिया गया है जिससे आपको सुविधा पड़ता है, यहाँ से आपको पेमेंट कर देना है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप आधार कार्ड को निकाल सकते हैं। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है और नहीं आपको आधार नंबर पता है और नहीं enrollment नंबर पता है तो इस प्रकार से आप बहुत आसान तरीका से ये निकाल सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।